सराफ़ा में बंगाली कारिगर को धूख़ड़ी मामली में फसाने की धंकी देकर रिशित मामने वाले से पाही बन अगर सुरक्षय समिती सदसी को लोकायुक्त ने पकड़ा थाने की बाहर ही रिशित का पैसान में से सदसी ले रहा था लोकायुक्त ने पकड़ा तो वे भाब ने लगा तब दोड़ कर उसे पकड़ा गया एसपी लोकायुक्त सराफ ने बताया सुबाश मारगनिवासी शेक कमाल हुसेन ने शिकायत की थी बंगाली कारिगर है सराफ़ा में उसकी दुकान है सराफा थाने का सिपाही अंकितो पाद्या रुपे की मांग कर उसे परिशान कर रहा है इस पर रिशुत मांगने की वोईस रिकॉर्डिंग करवाई गई कुछ दिन पहने सराफा पुलिस ने नकली सीब्याई अफसरवन कर ठगी करने वारे दो लोगों को पकड़ा था इन लोगों ने एक विशेश केमिकल की खुच के नाम पर कई लोगों से पैसा एठा इनमें शेख कमाल का नौकर लालो भी एक पीड़िक था कटना के बाद रे पस्टे मंगाल चुला गया था इस मामले में अंकितु से धमका रहा था कि आरो पीप पकड़ा गया है जी कल पुलिस अधिक शक महोदा के समक्ष एक आवेदान प्रस्तु करते हुए आवेदाक प्रस्तुत हुए थे जिनों में बताया कि सराफात आने में पदस्त अरक्षक अंकित उपाद्ध्याय के द्वारा उससे डरा धमका कर रिस्वत की मांग की जा रही है जिस पर वाइस रिकार्डिंग कराई गई थी वाइस रिकार्डिंग में रिस्वत लिया जाना पाये जाने से आज ट्रैप दल का गठन किया गया था और ट्रैप की कारवाई की गई जिसमें सराफात आने में पदस्त अरक्षक अंकित उपाद्ध्याय को नगर सुरक्षा समीती सदस राजन तिवारी के माद्यम से पांच हिजार रुपे की रिस्वत लेते हुए पकड़ा गया है और इन पर सचार निवारान अधिनियन की धारत साथ के अंतर के करवाई की जा रही है अब हमें तो यही पता चला है कि यह नगर सुरक्षा समीती के सदस हैं बाकी की चीज़ें आगे बेवेशना का विशा है कि कि किन का रोल था प्रक्रण में अधिकारी बनके लोगों को ठग रहा था तो उसमें जो है आवेदक का भी नौकर एक लालू नाम का वेक्ती है वो भी उसमें फर्यादी है उसको भी उसने ठगा है तो उसको जो है यह पेस कराने के लिए बोल रहे थे उसको पेस नहीं कराएंगे तो इनका भी नाम उस प्रक्रण में आएगा ऐसा इनको इनकी द्वारा डराया जा रहा था जिसके लिए इनसे 25,000 रुपे मांगे जा रहे थे इनको सराफा थाने परिसर के बाहर से पकड़ा है अभी नगर सुरक्षा समीती के सदस्को पैसे लेते हुए मैं डीएसपी प्रवेंट सिंग बगे लोका एक तिन दौर से